प्रश्न उनहत्तर, तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक कितने बिंदुओं पर काट सकती है? तो कह रहा है तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक कितने बिंदुओं पर काट सकती है। तो देखिए पहले हम तीन रेखा खींच लेते हैं, एक रेखा हो गया, फिर एक दूसरा रेखा हो गया, फिर एक तीसरा रेखा हो गया। तो देखिए तीन भिन्न रेखा है, एक दूसरे को अधिक से अधिक, तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक कितने बिंदुओं पर काट सकती है। तो देखिए एक बिंदु पे यहाँ कटा है, एक बिंदु पे यहाँ कटा है और एक बिंदु पे यहाँ कटा है। मान लीजिए इसको एक लिख लिए, इसको दो लिख लिए, इसको तीन लिख लिए। तो तीन बिंदु पे काट रहा है एक दूसरे, तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक, इससे ज़्यादा नहीं काट सकता है। तो तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक तीन बिंदुओं पर काट सकती है। देखिए यहाँ पे काटा है एक दूसरे को, फिर यहाँ पे काटा है, फिर एक दूसरे को यहाँ पे काट रहा है। तो तीन इसका उत्तर होगा, तो इसका उत्तर लिखेंगे तीन। तो तीन भिन्न रेखाएं अधिक से अधिक तीन बिंदुओं पे काट सकती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन। प्रश्न सत्तर, किसी रैखिक युग्म का एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण क्या होगा? अब देखिए रैखिक युग्म क्या होता है, तो रैखिक युग्म का मतलब हो गया एक सीधी रेखा है, तो यहाँ पे कौन सा कोण होगा, ये कोण होगा एक सौ अस्सी डिग्री। ठीक है, सीधी रेखा पे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। ठीक है, सीधी रेखा पे एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनता है। तो अगर हम एक रेखा इस तरह से बना दें, यहाँ पे खींच दें, तो यहाँ पे देखिए दो कोण बन गया, एक कोण ये हो गया और एक कोण ये हो गया बड़ा वाला। ठीक है, तो रैखिक युग्म का अभी तो ये एक सौ अस्सी डिग्री था टोटल, तो एक सौ अस्सी डिग्री मान लीजिए ये साठ डिग्री बना। ठीक है, मान लेते हैं कि ये साठ डिग्री है, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री। क्यों हो जाएगा? क्योंकि रैखिक युग्म में एक सौ अस्सी डिग्री कोण था, यहाँ पे सीधी रेखा पे एक सौ अस्सी डिग्री कोण होता है। अब इसको, अब इस पे एक रेखा खींच दिया है, तो अगर ये साठ डिग्री बना तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री, क्योंकि ये दोनों कोण का जोड़ क्या होता है एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि एक सीधी रेखा पे क्या कौन सा कोण बनता है एक सौ अस्सी डिग्री का। तो अब ये एक रेखा खींचने पे ये दो कोण में बट गया है, तो दोनों का जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री होगा, ठीक है, तो कह रहा है कि किसी रैखिक युग्म का एक कोण न्यून कोण हो, तो देखिए साठ डिग्री क्या है, न्यून कोण है। नब्बे डिग्री से कम वाले कोण को क्या कहते हैं, न्यून कोण। तो जब एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण क्या हो जाएगा, अधिक कोण होगा, यानी नब्बे डिग्री से अधिक और एक सौ अस्सी डिग्री से कम वाले कोण को क्या कहते हैं, अधिक कोण। तो जब रैखिक युग्म में अगर एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण हो जाएगा अधिक कोण। ठीक है, तो कह रहा है किसी रैखिक युग्म का एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण क्या हो जाएगा, अधिक कोण। तो यहाँ पे इसका उत्तर हम लिख लेंगे अधिक कोण। ठीक है, तो एक सौ बीस डिग्री हो गया अधिक कोण और ये हो गया न्यून कोण। ये कौन सा कोण हो गया, न्यून कोण। ठीक है, तो अगर एक कोण न्यून कोण है तो दूसरा कोण अधिक कोण होगा रैखिक युग्म में, क्योंकि दोनों का जोड़ होता है एक सौ अस्सी डिग्री। प्रश्न इकहत्तर, निम्नलिखित कोणों के लंबपूरक कोण ज्ञात करें। तो प्रश्न इकहत्तर का पहला है साठ डिग्री, तो निम्नलिखित कोणों के लंबपूरक कोण ज्ञात करना है। तो लंबपूरक कोण में क्या होता है, दो कोण का योग नब्बे डिग्री होता है। ठीक है, लंबपूरक कोण किसको कहते हैं, अगर दो कोण मिलकर के नब्बे डिग्री हो उसका योग हो रहा है तो उसको लंबपूरक कोण कहेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे साठ डिग्री का लंबपूरक कोण हो जाएगा नब्बे डिग्री माइनस साठ डिग्री बराबर कितना आ जाएगा, तीस डिग्री। तो साठ डिग्री का लंबपूरक कोण हो गया तीस डिग्री। तो लंबपूरक कोण अगर पूछे तो बस नब्बे डिग्री में से घटा देना है। जैसे साठ डिग्री का लंबपूरक कोण पूछ रहा है तो नब्बे डिग्री में से साठ को घटा देंगे तो जो आएगा वो हो जाएगा साठ डिग्री का लंबपूरक कोण। ठीक है, हमेशा याद रखना है कि लंबपूरक कोण में दोनों कोणों का योग नब्बे डिग्री होता है। तो अगर एक कोण दिया हुआ है तो दूसरा कोण कैसे ज्ञात कर लेंगे, नब्बे डिग्री में से घटा करके। तो लंबपूरक कोण में क्या होता है, दो कोण का योग नब्बे डिग्री होता है। तो अगर एक कोण दिया हुआ है तो दूसरा कोण हम कैसे ज्ञात करेंगे, नब्बे डिग्री में से उस कोण को घटा देंगे जो दिया हुआ है। तो साठ डिग्री का लंबपूरक कोण हो गया तीस डिग्री। अब दूसरा तीस डिग्री है तो तीस डिग्री का लंबपूरक कोण हो जाएगा नब्बे डिग्री माइनस तीस डिग्री बराबर साठ डिग्री। ठीक है, तीस डिग्री का लंबपूरक कोण हो जाएगा साठ डिग्री, क्योंकि लंबपूरक कोण में दो कोणों का योग होता है नब्बे डिग्री, तो एक कोण दिया हुआ है तो दूसरा कोण नब्बे में से घटा लेंगे तो दूसरा कोण ज्ञात हो जाएगा। तो तीस डिग्री का लंबपूरक कोण हो गया साठ डिग्री। तीसरा पचपन डिग्री, पचपन डिग्री को नब्बे डिग्री में से घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, तो दस में से पाँच गया पाँच, ये हो गया आठ में से पाँच गया तीन, यानी पैंतीस डिग्री। तो पचपन डिग्री का लंबपूरक कोण हो जाएगा पैंतीस डिग्री। तो लंबपूरक कोण लंबपूरक कोण में क्या होता है, दो कोणों का योग नब्बे डिग्री होता है। तो एक कोण अगर दिया हुआ है तो दूसरा कोण नब्बे डिग्री में से घटा करके ज्ञात कर लेंगे। ठीक है, तो नब्बे में से पचपन घटाएंगे पैंतीस आ जाएगा, यानी पचपन डिग्री का लंबपूरक कोण हो गया पैंतीस डिग्री। चौथा नवासी डिग्री, तो नवासी डिग्री का लंबपूरक कोण हो जाएगा नब्बे डिग्री माइनस नवासी डिग्री, यानी कितना आ जाएगा एक डिग्री। तो नवासी डिग्री का लंबपूरक कोण हो गया एक डिग्री। तो लंबपूरक कोण में क्या होता है, दो कोण का योग नब्बे डिग्री होता है। तो अगर एक कोण दिया हुआ है तो दूसरा कोण नब्बे डिग्री में से घटा करके ज्ञात कर लेंगे। तो इस तरह से प्रश्न इकहत्तर हल करेंगे।